दुनिया रॉंग्टे खड़े कर देने वाले इतिफाक या कोईंसिडेंस से भरी पड़ी है और कभी कभी इस हद तक पहुँच जाती है कि लगता है कि कोई इस दुनिया को कट पुतली की तरह चला रहा है तो चलिए बिना देरी कि यह आपको कुछ ऐसे कोईंसिडेंस के बा काली ये वीडियो उनसे कहीं ज़्यादा जबर्दस्त है साल 2000 में शियू नाम की एक औरत अपनी मा के साथ चीन घूमने गई थी वहां कियागो शेहर में इस्थित फोर्थ में समारक के सामने खड़े होकर उन्होंने ये फोटो किचवाई थी फोटो में कोई खास बात नही थे जी हां उनके पती ने भी ठीक उसी दिन उसी जगह फोटो खिचवाई थी बस उनके फोटो का एंगल थोड़ा सा लग था एक ही दिन एक ही जगह फोटो खिचवाने वाले टीनेजर्स आगे चलकर पती-पत्नी बने और उनका मिलान हुआ उस जगह से हजारों मील दूर अगर ये तकदीर नहीं है तो मैं नहीं जानता भई कि तकदीर किसे कहते हैं। पते वक्त गुम कर दी थी। उस पर गुदे उनके नाम के अक्षर इतने सालों के बाद भी साफ नजर आ रहे थे। उल्वी अपनी इस चोटी से खोच पर बहुत खुश थे और अपने दोस्तों से ये बात शेयर करना चाते थे पर अफसोस उनमें से अब कोई भी जिन्द जिन्दगी का एक बहुत ही हजीब औ गरीब वाक्या सुनाया। यूजर ने बताया कि बच्चपन में उनके डैट की इंडेक्स फिंगर या तरजनी का सिरा किसे हाथसे के वज़े से कट गया था लेकिन इत्तिफाक तो देखिए यूजर के हाथ की वही उंगली डैट की पहुचने के बाद बढ़ना बंद हो गई। उनकी उंगलियां डैट के चलते चोटी रह गई। कमाल है बाई। महिला की माने तो ये मैट्रिक्स फिल्मो जैसा ही कोई सीक्रिट मैसेज है जो पढ़ने वाले को गहरी नीद या कोमा से जागने के लिए कह रहा है। इस इत्तिफाक में लोग कुछ ज़्यादा ही मतलब नहीं डूट रहे हैं आपका क्या कहना है। कमाल की बात है कि 2010 में उन्होंने फिर से एक लाह कैनेडियन डॉलर की लोटरी जीत ली। जब 2017 में इस कपल ने 16.3 मिलियन कैनेडियन डॉलर का जैकपॉट जीता। इस बार तो उन्हें पती से ये कहने की जरुद भी नहीं पड़ी कि हमारी लोटरी लग गई है। मैंने फिर सिकर दिखाया। ये कहना काफी था। वैसे हर किसी की किस्मत इतनी तकडी ने होती। अब इस बंदे को ले लीजे। का आज के फिंक दंबत्ती की थोड़ी सी किस्मत इस बेचारे को मिल जाती। क्या पाना मुश्किल है कि इस ओरत की किस्मत बड़ी जबरदस्त है या ये खुद एक चलते फिर्तिपन होती है। तो जेसाब उस शिप पर मौजूद थी। 1916 में सी माइन से टकरा कर डूबने वाली HMS ब्रिटानिक पर भी वो मौजूद थी। और मैं ये तो बताना बूली गया कि वो 1912 के टाइटेनिक हादसे में भी जिन्दा बच गई थी। यानि समुद यात्रा के दौरान अगर मिस जेसब आपके आसपास हैं तो आपको तुरंट लाइफ जैकेट निकाल कर रेडी रहना चाहिए। नमबर 14 कार निकली किसमत की रानी कहते हैं कि संयोग और अच्छी किसमत में कोई खास फर्क ने होता पर सवाल ये है कि अच्छी किसमत आखिर किस हद तक काम कर सकती है। संयोग वो है जिसे देखकर लोग सोचने पर मजबूर हो जाएं कि ऐसा होने के चांसे आखिर कितने कम हैं। नए घर में शिफ्ट होना या पुराने वाले के मरमत कराना बहुत ही जंजट वाला काम है लेकिन इस घर के नए मालिकों की ये मेनत वेकार नहीं गई क्योंकि घर के मरमत के दौरान उने गुद गुदाने वाले एक चीज मिल गई। एक जोर जेस मोनी ने बे एरिया में एक नया घर खरीदा और उसके पुराने बाथरूम का रिनोवेशन शुरू किया। कॉंट्रक्टर ने जब बाथरूम का प्लास्टर तोड़ा तो उसमें चिपी हुई एक फोटो से मिली। घर के पिछले मालिकों ने 1995 में इस बाथरूम का रिनोवेशन कराया था और आने वाले मालिकों को इसके बारे में बताने के लिए अपनी फोटो के साथ दीवार में एक संदेश शपा दिया जिस पर लिखा था हमारी चुनी हुई डिजाइन में क्या खराबी थी इतना ही नहीं उन पुराणे मालिकों ने अपने घरगोश की तरफ से भी एक संदेश छोड़ा बताने की ज़रूत नहीं है कि दोनों ही मैसेजजेज इंटरनेट पर खूब व दूर नजर आ रहे हैं उस टाप हुग देखे क्या वो एकदम डिजनी फिल्म मुएना के मानाव रूपी टेफिटी की तरह नहीं दिख रहा नमबर दस कहानी के असली लेखक का कोट मिला फ्रेंक मॉर्गन को आप 1949 के फिल्म दा विजर्ड ऑफ आउज में महान जादूगर का किरदार अदा करने वाले अक्टर की रूप में जानते होंगे पर असल में फ्रेंक ने उस फिल्म में पांच रगलग रोल अदा किये थे जिसमें एक कैप ड्राइवर ओज के दरवाजी का संत्री एक सैनेक और भविश बताने वाले दुष्ट प्रोफेसर मार्विल का र नाम गुदा हुआ था जिन्होंने सन 1900 में दा विजर्ड ओफ ऑफ ऑज की पहली नॉवल लिखी थी फिल्म को एकदम रियल बनाने के मकसद से उठाया गया एक छोटा सा कदम एक दिल्चस्प संयोग में बदल गया प्रदूसर्स ने कोट सिलने वालों से संपर किया तो पत खड़े करतेने वाला ये संयोग साल के सबसे खुश्णमा हिस्से में घटा नोरफॉल्क में रहने वाली लेवीनिया और लोरेन नाम की दो बहने 1994 की क्रिस्मसी वाले दिन अपनी अलग-अलग गाडियों से घर जा रही थी तब ही रास्ती में उनका एक्सिडेंट हो गया पर ये कोई आम एक्सिडेंट नहीं था क्योंकि एक बहन की कार नहीं दूसरे बहन की कार में टख खर मारी थी वड़म ना देखे 31 वर्ष ये आयू वाली ये बहने एक दूसरे को क्रिस्मस का तowser देने निकली थी और दोनों एक दूसरे की आत्रा के बारे में कुछ नहीं connection होता है लंबे समय से बहस चली आ रही है कि मनुश के आचरण को उसके इर्दगर्द के माहौल में ज़्यादा उसकी बायलोजी प्रभावित करती है और दा जिम ट्विंस नाम से मशूर दो जुडवा भाईयों की कहानी ने इस बहस के लिए आग में घी डालने वाला काम किय 1940 में इन जुडवा भाईयों को अलग-अलग परिवारों ने गोद लिया और व्यास खोने तक दोनों को एक दूसरे के अस्तित्व के बारे में कुछ भी नहीं पता था फिर भी दोनों की जिंदगियां हुबहु एक जैसी थी दोनों भाईयों का नाम बदल कर जेम्स या ज जैसी थी और बात यहीं पर खत्म नहीं होती वे दोनों ही एक जैसी शेवरले चलाते थे और फ्लोरिडा के सेम बीच पर चुट्टियां मनाते थे सन 1977 में 49 साल की उमर में जब दोनों भाई एक दूसरे के सामने आए तो अपनी जिंदगियों की similarity देखकर दंग रह गए और खुशनसी बंदे को एक पुरानी सी इंट में नोकिया का एक सेट दबाऊवा मिला जिससे ये थावित होता है कि नोकिया के फोन को नश्ट कर पाना लगबग ना मुंकेन है और सबसे अची बात तो यह थी कि फोन की बैटरी अभी भी सही सलामत थी बस बावर बटन पहली बता दी थी एकदम असली जैसे दिखने वाली यह तस्वीरें 2015 कियें लेकिन साल 2000 में ब्राटकस्ट किये जाने वाले एपिसोड बाट टू दा फ्यूचर उसमें भी ट्रंप के प्रेजडेंट बनने का जिक्र किया गया था उस वक्त शो में लीजा सिम्सन सन के एक्टिविजम से कंपेर करते हैं मतलब अगया ग्रेटा यूएस सेडिजन होती तो आगे चलकर उस देश की रास्ट्रपती बन सकती थी नमबर पांच नर्स की मिहनत क्या रंग लाई अमेरिका के स्टेंफोर्ड में स्थित पैकर्ड चिल्डरेंस हॉस्पिटल में ज समय से पहले जनमा दो पाउंड वजन वाला वो बच्चा आज पीडियाट्रिक नीरलोजी में सेकेंड यूएर रेसिडेंट था और आगे चलकर उसी अस्पताल में विलमा का सैकर में बनने वाला था शायद ये विलमा द्वारा की गई देखभाल का इनतीज़ा था कि ब्र ऐसी फोटो पर पड़ी जिसने उनकी रिलेक्शनशिप के माईने बदल कर रख दिये वे दोनों अब तक समझते थी कि उनकी पहली मुलाका 20s की उम्र में हुई थी पर फोटो से पता चला कि दोनों की मा स्कूल टाइम में दोस्त हुआ करती थी और दोनों मंगे तर जब छ लहरें एक लोकल लाइट हाउस से टकरा रही थी रॉन ने जब फोटो को नेट पर डाला तो एक न्यूस चैनल ने उसे अपने प्रग्राम में यूज करने के लिए रॉन की पर्मिशन मांगी लेकिन जल्द ही रॉन पर एक दूसरे फोटोग्राफर एरिक ग्रेंडन की फो संयोग तो इतना जबरदर्स्त है कि एसे दो इतिहास के किताबों में दर्ज किया जाना चाहिए बाई तो लोगों ने आरोप लगाया कि ये फोटोशॉप एडिंग का कमाल था अपनी बात को साबित करने के लिए वे दोबारा उसी जगह पर गए और कमाल तो देखिए ढूनने पर वो पत्ती फिर से उनको मिल गई पहली नजर में आपको लगया कि बिल मॉर्गन एक बहुत ही बतकिस्मत इंसान है और डॉक्टर्स ने उसे 14 मिनिट के लिए मृत घोशित कर दिया पर बिल फिर से जी उठे और होश में आते ही कोमा में चले गए जिससे उनके बाहर निकलने की उम्मीद बहुत कम थी 17,000 डॉलर कीमत की एक कार भी मिल गई उनके इस कमाल की किसमत से प्रभावित होकर एक लोकल नीज चैनल ने उन्हें लाइव कैमरा पर स्क्रेश कार्ट खोलने के लिए बुलाया हद तो तब होगे जब मॉर्गन ने फिर से धाए लाग डॉलर का कैश प्राइस जीता बहुत कुछ जीतने से पहले अपना सब कुछ गवा दिया था क्या इस तरह का कोई अजीब और गरीब इत्तिफाक आपके भी सामने आया है नीचे कॉमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं हमारे चैनल पर आ गए हैं तो आप इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें देखने के लिए शुक्रिया